साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री Current Affairs, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए सीधे अपने सेशंस की ओर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आज के सेशन में क्या क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें, सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो आपको करंट अफेयर कराई है उसमें से तीन प्रश्न आपसे रैंडमली पूछे जाएंगे और अपने आप को खुद ये चेक करना है आपको कि कल वाले प्रश्न आपको याद हैं या फिर नहीं याद हैं। उसके बाद Today Current affairs यानी आज के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के जो भी प्रश्न होंगे पूरी फुल डिटेल में इंफॉर्मेशन के साथ में आपको कराए जाएंगे। उसके बाद में मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाएंगे। उसके बाद में सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण जो आपकी static gk होती है, जहाँ से अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, बार बार परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों को कराया जाएगा। उसके बाद में होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था, उसका जवाब जिन लोगों ने भी दिया होगा उनके नाम वीडियो के अंत में आपको दिखाई देंगे। उसके बाद में टुडे होमवर्क, यानी कि आज हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं, पहले हम रिवीजन कर लेते हैं। आइए देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति किसे बनाया गया है? रानी रामपाल, कर्णम मल्लेश्वरी, पीटी उषा या फिर तेंजिंग नोर्गे। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि कर्णम मल्लेश्वरी को अभी हाल ही में दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से कौन सा दिवस 25 जून को मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस, विश्व विटिलिगो दिवस, ए और बी दोनों, या फिर अंतर्राष्ट्रीय संगीत दिवस। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी यानी कि ए और बी दोनों, अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस और विश्व विटिलिगो दिवस दोनों दिवस जो है मनाए गए हैं। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए एक ऑनलाइन शिकायत पंजीकरण पोर्टल अपराजिता को लॉन्च किया है? केरल, झारखंड, राजस्थान, तमिलनाडु। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए यानी कि केरल सरकार ने अभी हाल ही में महिलाओं के लिए एक ऑनलाइन शिकायत पंजीकरण पोर्टल अपराजिता को लॉन्च किया है। तो ये आपका रिवीजन हो गया। अब शुरुआत करते हैं Today Current affairs यानी कि 27 जून 2021 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, डिजिटल स्किल चैंपियन प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? एनएसडीसी, व्हाट्सएप, फेसबुक या फिर ए और बी दोनों। आइए देख लेते हैं। सही आंसर है डी यानी कि ए और बी दोनों। एनएसडीसी और व्हाट्सएप दोनों ने मिलकर के digital skill champion programme launch किया है। आइए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, ये एनएसडीसी की फुल फॉर्म होती है, फुल फॉर्म आपको याद रखना है। और व्हाट्सएप ने डिजिटल स्किल चैंपियनशिप प्रोग्राम शुरू करने के लिए एक गठबंधन की घोषणा की है, यानी दोनों ने मिलकर के यह जो है एक जो है स्किल प्रोग्राम यहाँ पर चालू किया है। इसका उद्देश्य क्या होगा? तो भारतीय युवाओं को डिजिटल कौशल पर प्रशिक्षित करना ताकि उन्हें रोजगार के लिए तैयार किया जा सके। ठीक है, तो डिजिटल कौशल यहाँ पर प्रदान किया जाएगा भारतीय युवाओं को। इसके लिए ये एनएसडीसी और व्हाट्सएप ने मिलकर के एक यहाँ पर स्किल चैंपियन प्रोग्राम शुरू किया है। व्हाट्सएप की बात कर लेते हैं तो व्हाट्सएप की स्थापना 2009 में हुई थी। वर्तमान में सीईओ कौन है? तो बिल कैथकॉट जो है वो वर्तमान में सीईओ है आपके व्हाट्सएप के, व्हाट्सएप का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो कैलिफोर्निया यूएसए में व्हाट्सएप का हेडक्वार्टर भी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय नशा और तस्करी निषेध दिवस कब मनाया जाता है? 25 जून, 26 जून, 24 जून या फिर 22 जून। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर बी यानी कि 26 जून को अंतर्राष्ट्रीय नशा और तस्करी निषेध दिवस मनाया जाता है। कुछ जानकारी देखते हैं तो हर वर्ष 26 जून को विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय नशा और तस्करी निषेध दिवस मनाया जाता है। यह दिन नशीली दवाओं के दुरुपयोग को समाप्त करने और अवैध नशीली दवाओं के व्यापार को बढ़ावा देने वाले संरचनात्मक कारणों को संबोधित करने के लिए समर्पित है। यानी कि कौन-कौन से ऐसे रीजन हैं जिसकी वजह से नशीली दवाओं का उत्पादन बढ़ रहा है, उसकी ओर ध्यान देने के लिए इसको प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस वर्ष की थीम क्या रही है? तो वर्ष 2021 की थीम है share drug fact to save life, यानी कि ड्रग से क्या-क्या हानियां हो सकती हैं उसको शेयर कीजिए लोगों के साथ में और दूसरों की ज़िंदगी को बचाइए। ये इस बार की थीम है share drug facts to save life. ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। पशु कल्याण के लिए पहला वॉर रूम किस राज्य में बनाया गया है? राजस्थान, कर्नाटक, बिहार या फिर पश्चिम बंगाल। आंसर की बात करें, सही आंसर बी यानी कि कर्नाटक राज्य सरकार ने बिहार में पशु कल्याण के लिए पहला वॉर रूम विकसित किया है। देखिए, तो पहली बार कर्नाटक सरकार के द्वारा एक तरह का अनूठा पशु वॉर रूम विकसित किया गया है। बेंगलुरु में शुरू किया गया पशु कल्याण वॉर रूम पशुपालकों और डेयरी किसानों के राज्य में पशुधन के साथ और उत्पादन को बढ़ावा देने में सहायता करेगा। यानी कि जो भी डेयरी किसान है और जो लोग पशुपालन करते हैं उनको विभिन्न सुविधाएं प्रदान की जाएंगी, उनको पूरी जानकारी प्रदान की जाएगी कि कैसे पशुओं को देखभाल करना है। ठीक है, तो इसकी उत्पा-, तो उत्पादकता में जो है बढ़ावा प्रदान करेगा ये पशु वॉर रूम। ठीक है, इसे पशु पशुपालन और पशु चिकित्सा सेवा आयुक्तालय ने स्थापित किया है। दो लोगों ने मिलकर के, पशुपालन और पशु चिकित्सा सेवा आयुक्तालय ने दोनों ने मिलकर के इसको स्टार्ट किया है। कहाँ पर याद, ये याद रखिएगा कहाँ पर चालू किया गया है, तो पशु वॉर रूम जो है वो कर्नाटक में चालू किया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। कौन सी राज्य सरकार वन महोत्सव आयोजित करने की तैयारी कर रही है? केरल, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर दिल्ली? आंसर की बात करें, सही आंसर डी यानी कि दिल्ली राज्य सरकार ने अभी हाल ही में वन महोत्सव मनाने की बात की है। देखिए, तो 2021 में 33 लाख पौधे लगाने के लक्ष्य को प्राप्त करने के उद्देश्य से दिल्ली सरकार ने 26 जून से 11 जुलाई 2021 तक वन महोत्सव आयोजित करने के लिए तैयारी की है। ठीक है, इसे यमुना बैंक के गढ़ी मांडू से लॉन्च किया जाएगा। वन महोत्सव के दौरान 14 नर्सरियों में औषधि पौधों का निःशुल्क वितरण किया जाएगा। यानी कि जो भी आपके औषधि पौधों में क्या क्या जाता है, जैसे कि आपका तुलसी वगैरह के पौधे हो गए, तो ऐसे जो भी पौधे हैं इनका निःशुल्क वितरण किया जाएगा 14 नर्सरी में। ठीक है, 27 जून को दिल्ली के सभी 70 विधानसभा क्षेत्रों में पौधारोपण अभियान भी चालू किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। आपको याद रखना वन महोत्सव दिल्ली सरकार। आगे बढ़ते हैं।
25 जून 2021 को चांदीपुर उड़ीसा में एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर का सफल परीक्षण किया गया है। इसे किसने बनाया है? डीआरडीओ, इसरो, बार्क या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करें, सही आंसर है ए, यानी कि डीआरडीओ ने ये रॉकेट लॉन्चर का सफल प्रशिक्षण किया है। देखिए तो डीआरडीओ ने 25 जून 2021 को एकीकृत परीक्षण रेंज चांदीपुर उड़ीसा में एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर से स्वदेशी रूप से विकसित पिनाका रॉकेट की विस्तारित रेंज का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। ठीक है, कहाँ पर किया है ये आपको याद रखना है। चांदीपुर रेंज कहाँ पर है? उड़ीसा में है चांदीपुर रेंज, जहाँ से ये जो है इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। पिनाका रॉकेट सिस्टम का उन्नत रेंज संस्करण 45 किलोमीटर की दूरी पर जो है लक्ष्य को नष्ट कर सकता है। तो रॉकेट लॉन्चर कौन सा है? पिनाका रॉकेट लॉन्चर है, जिसका यहाँ पर सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। इसने स्वदेशी रूप से विकसित 122 एमएम कैलिबर रॉकेट के उन्नत रेंज संस्करणों का भी सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया गया है। तो 122 एमएम कैलिबर रॉकेट की जो उन्नत संस्करण है पिनाका के, उनका भी सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। कहाँ से किया गया है? चांदीपुर रेंज कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में स्थित है, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो एफएटीएफ ने पाकिस्तान को किस लिस्ट में रखा है? अभी एफएटीएफ क्या होता है इसके बारे में भी आपको बताएंगे और किस लिस्ट में रखा है ये देख लेते हैं। Red list, grey list, green list या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करें, सही आंसर बी यानी कि ग्रे लिस्ट में जो है पाकिस्तान को रखा गया है एफएटीएफ के द्वारा। देखिए तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफएटीएफ इसका फुल फॉर्म हो जाता है, पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है। इससे पहले जून 2021 में F A T F A T F की के द्वारा क्षेत्रीय सहयोगियों ने पाकिस्तान को एनहांस फॉल ऑफ सूची में बनाए रखा था। देश के एफएटीएफ द्वारा निर्धारित कार्यवाही मदों के अपने प्रयासों को मजबूत करने के लिए कहा गया। देखिए एक कुल मिलाकर के यहाँ पर यह है कि ये लोग क्या करते हैं कि टेरर फंडिंग को यहाँ पर सहायता देते हैं, यानी कि टेरर फंडिंग करते हैं। ठीक है, तो इसलिए इनको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने ग्रे लिस्ट में रखा है, यानी कि ये कहाँ पर पैसा खर्च कर रहे हैं, किसको कितना पैसा दे रहे हैं, ये सारी जानकारी एफएटीएफ को प्रदान करना पड़ेगा। ग्रे लिस्ट में जिसको भी डाल दिया जाता है उसके लिए ये सारी बाध्यताएँ लागू हो जाती हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पर बोला गया है कि निर्धारित कार्रवाई मदों के अपने प्रयासों को मजबूत करने के लिए कहा है। एफएटीएफ ने देश में मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फंडिंग को रोकने के लिए पाकिस्तान के उपायों की एक सूची तैयार करने की भी सिफारिश की है। उन्होंने स्पेशली बोला है पाकिस्तान से कि आप किस तरह से टेरर फंडिंग को रोक रहे हैं, ठीक है, मनी लॉन्ड्रिंग को किस तरह से रोक रहे हैं, इन उपायों की पूरी लिस्ट बना करके हमको दीजिए। ठीक है, तो ये जो है बाध्यताएं लागू हो जाती हैं जिनको भी ग्रे लिस्ट में शामिल कर दिया जाता है। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में अभी शामिल कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, तो यहां से आपका स्टार्ट होता है 27 जून 2021 महत्वपूर्ण मध्य प्रदेश करंट अफेयर के प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। साठवीं राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक चैंपियनशिप में पुरुषों की 10,000 मीटर दौड़ स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? कुंवरपाल सिंह, राघव शेट्टी, विक्रम भरत सिंह या फिर इनमें से कोई नहीं।
आंसर की बात करें, सही आंसर सी यानी कि विक्रम भरत सिंह ने 60वीं अंतर्राज्यीय एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। देखिए महत्वपूर्ण क्यों है, तो 60वीं अंतर्राज्यीय एथलेटिक चैंपियनशिप 25 जून 2021 को नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में चालू की गई। तो यहाँ से एक प्रश्न और आपका स्टैटिक क्लियर हो रहा है, पटियाला में चालू हुई है 60वीं राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय एथलेटिक्स चैंपियनशिप। अब देखिए इस चैंपियनशिप में 10,000 मीटर की दौड़ मध्य प्रदेश के विक्रम भरत सिंह ने 30 मिनट 16 सेकेंड में पूरी करके स्वर्ण पदक जीता है। तो कहाँ के निवासी हैं विक्रम भरत सिंह? मध्य प्रदेश के निवासी हैं। इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। समय कितना लिया है? 30 मिनट 16 सेकंड में 10,000 मीटर यानी कि 10 किलोमीटर की दौड़ यहाँ पर पूरी कर दी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 में इनोवेटिव आइडिया अवार्ड किसे दिया गया है? इंदौर, भोपाल, मुरैना या फिर शहडोल? आंसर की बात कर लेते हैं। सही आंसर है ए यानी कि इंदौर को स्मार्ट सिटी 2020 में इनोवेटिव आइडिया के लिए अवार्ड दिया गया है। देखिए केंद्र सरकार ने स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 की घोषणा की है। इंदौर और सूरत ने अपने समग्र विकास के लिए संयुक्त रूप से एक पुरस्कार जीता है। स्मार्ट सिटी 2020 के तहत उत्तर प्रदेश सभी राज्यों में शीर्ष पर रहा। पहले स्थान पर कौन रहा है? तो पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश रहा है, इसके बाद मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर और तमिलनाडु तीसरे स्थान पर रहा है। शहरों की बात कर लेते हैं तो चंडीगढ़ ने केंद्र शासित प्रदेशों के लिए पुरस्कार जीता है, जबकि इंदौर ने इनोवेटिव आइडिया अवार्ड जीता है। ठीक है, तो इंदौर को कौन सा मिला है? इनोवेटिव आइडिया अवार्ड मिला है। और टोटल में बात करें तो यहाँ पर स्मार्ट सिटी में मध्य प्रदेश दूसरे स्थान पर है और पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ से शुरू करते हैं static gk का छुपा रुस्तम क्लास है। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए हैं और आपकी परीक्षाओं में आने की जिनकी संभावनाएं हैं। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो रानी दुर्गावती की समाधि कहाँ पर स्थित है? जबलपुर, इंदौर, सासाराम या फिर काबुल? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी। सी इसका गलत आंसर है। सही आंसर ए यानी कि जबलपुर में जो है रानी दुर्गावती की समाधि स्थित है। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, इसको सही करवा दिया जाएगा। देखिए डिस्क्रिप्शन देख लीजिए, यहाँ पर आपको सही बताया गया है। रानी दुर्गावती की समाधि मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले के बरेला नामक स्थान पर स्थित है। तो आपको याद रखना है जबलपुर में बरेला नामक स्थान पर स्थित है। इनका बलिदान जो है 24 जून 1564 को हुआ था। इस दिन मध्य प्रदेश में बलिदान दिवस मनाया जाता है। ठीक है, यानी कि अभी हाल ही में बलिदान दिवस मनाया गया है, इसलिए यह प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ से आपका आज का प्रश्न बन रहा है, जिसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि सासाराम बिहार में किसकी समाधि या मकबरा स्थित है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। स्वराज पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस या फिर ए और बी दोनों? आंसर की बात करें, सही आंसर है डी यानी कि ए और बी दोनों। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू दोनों लोगों ने मिलकर के स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में की थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
तंबाकू की खेती भारत में किसने सिखाई, यानी भारत को तंबाकू की खेती करना किसने सिखाया था? चीनियों ने, फ्रांसीसियों ने, पुर्तगालियों ने या फिर अंग्रेजों ने? आंसर की बात करें, सही आंसर है सी, यानी कि पुर्तगालियों ने भारतवासियों को तंबाकू की खेती सिखा दी। भाई सबसे बुरी चीज़ यहाँ पर सिखा करके चले गए। देखिए, और पुर्तगालियों की बात करते हैं तो सबसे पहले आए थे और सबसे बाद में गए थे, ठीक है। वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में आया था, आपको याद रखना है। तंबाकू की खेती पुर्तगालियों ने भारतीयों को सिखाई। आलू, टमाटर, प्रिंटिंग प्रेस, इन तीनों का भी जनक किसको माना जाता है? पुर्तगालियों को ही माना जाता है। और ये प्रश्न जो है कई बार परीक्षाओं में अलग अलग शिफ्ट में पूछा गया है कि आलू की खेती किसने सिखाई, प्रिंटिंग प्रेस किसने बनाई, ये सारी चीज़ें बार बार पूछी गई हैं, इसलिए आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है ये सारे के सारे प्रश्न। चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुआत करते हैं कल के प्रश्न की बात करते हैं तो कल के प्रश्न का सही आंसर है कोलकाता। हमने आपसे पूछा था कि जो बंगाल टाइगर में जो है ईडन गार्डन स्टेडियम जो है सबसे पुराना जो स्टेडियम है भारत का कहाँ पर स्थित है? तो पश्चिम बंगाल कोलकाता में स्थित है। देखिए बहुत से लोगों ने यहाँ पर सही सही जानकारी दी है। शैलेंद्र चौधरी ने काफ़ी अच्छा बताया है, साक्षी द्विवेदी ने बिल्कुल सही जानकारी दी, हरीश बाबू ने बताया कोलकाता में, पूनम रजक ने बताया है, अशोक अशोक पवैया ने कोलकाता बताया है, संजू दुबे ने वेस्ट बंगाल, सचिन पारासर कोलकाता वेस्ट बंगाल, विजय कुमार मिश्रा ने कोलकाता बताया है, आरती लोधी ने कोलकाता बताया है, नॉलेज जंक्शन चैनल ने बिल्कुल सही सही जानकारी दी है, बहुत अच्छी जानकारी यहाँ पर काफ़ी जानकारी दी है। उसके बाद में पूजा दांगी ने बिल्कुल सही बताया है, शिल्पा वानखेड़े ने बिल्कुल सही बताया, एस के बुंदेला ने बिल्कुल सही बताया है, सीएम का नाम भी बताया ममता बनर्जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और आप लोग कमेंट करते हैं इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक दूसरे के कमेंट जरूर पढ़ लिया कीजिए, क्योंकि हर एक कमेंट अपने बारे में यूनिक होता है और कुछ अतिरिक्त जानकारी लेकर के आता है, ठीक है। चलिए देखते हैं आज का प्रश्न, जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो आज का प्रश्न है, सासाराम बिहार में किसकी समाधि या मकबरा स्थित है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी आपको बता दें दोपहर में साढ़े बारह बजे आज हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेकर के आने वाले हैं, डेली प्रैक्टिस सेट लेकर के आते हैं। आज हम आपके लिए जियोग्राफी यानी भूगोल का प्रैक्टिस सेट लेकर के आने वाले हैं। टी ट्वेंटी खेलने वाले हैं, यानी बीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है आपके लिए लेकर के आएंगे। देखिए भूगोल हर एक परीक्षाओं में आता है, तो जो भी आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वहां पर जाकर के प्रैक्टिस सेट जरूर ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोपहर में साढ़े बारह बजे। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा। धन्यवाद।